आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे PharmaSector के बारे में। क्या PharmaSector की रैली पूरी हो चुकी है कि अभी और स्कोप है इसकी रैली में ऊपर जाने के लिए? आज लेके आए हैं टॉप थ्री पिक्स, उन इंडिविजुअल स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ PharmaSector का इंडेक्स के बारे में बात करेंगे इन जनरल, ताकि हमें पता लग जाए कि अगर आपने PharmaSector को अर्ली टाइम पे खरीदा हुआ है, क्या ये सही टाइम है थोड़ा प्रॉफिट बुक करने का? शायद हो सकता है। इसीलिए हम ये आपके लिए स्पेशल वीडियो लेके आए हैं जिसमें हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे PharmaSector की रैली क्या ओवर हो चुकी है, क्योंकि आपको समझना है दोस्तों, कोई भी मार्केट रैली होती है, बुल फेज जब चलता है तो उसमें छोटे-छोटे करेक्शन आते हैं। आपको पीरियडिकली अपना प्रॉफिट बुक करना चाहिए। Pharma sector being one of the exception sector, जब से निफ्टी ने मार्च का लो बनाया था और इंडेक्स सेंसेक्स ने निफ्टी का लो बनाया है, तब से PharmaSector एक ऐसा सेगमेंट है जिसने ऊपर की तरफ आंख उठाकर देखा है और कंटिन्यूअसली ऊपर चलता चला गया। सबसे बेस्ट रिटर्न देने वाला सेक्टर फार्मा ही है अभी के हिसाब से देखा जाए तो। पर क्या इसकी वैल्यूएशन थोड़ी स्ट्रेच आउट हो चुकी है? आइए चलकर पता करते हैं। सबसे पहले हम फार्मा इंडेक्स को ही देखते हैं और देखेंगे कि क्या व्यू बन रहा है फार्मा इंडेक्स के बारे में। तो एनएसई की वेबसाइट पर आप सारे इंडेक्स देख सकते हैं। हमने एनएसई का फार्मा इंडेक्स आपके लिए लगाया है यहाँ पर। तो अगर देखेंगे आज का जो एक्टिविटी हुई है, निफ्टी जहां पर 2.4% गिरा है, वहीं निफ्टी फार्मा इंडेक्स जो है वो 4.4% गिरा है। इसका ओपन होते के साथ ही हाई बनना शुरू हुआ, फिर कंटिन्यूअसली वो फॉल किया और उसने एक बार भी ग्रीन की तरफ नहीं गया। जहां निफ्टी तो ग्रीन पे चला गया था एक बार बीच में, पर PharmaSector ग्रीन पे नहीं गया और वहां पे गिरते गिरते फिर वो लास्ट में नीचे गिरा है। हम निफ्टी का दिखाते हैं आपको जो हम बोल रहे हैं ताकि आपको समझ में आएगा। देखिए निफ्टी दो तीन बार ग्रीन में आया था, पर फार्मा एक बार भी ग्रीन में नहीं गया है। तो क्या शॉर्ट टर्म के लिए इसकी रैली पूरी हो चुकी है? आइए कुछ चार्ट पे एनालिसिस करते हैं और देखते हैं कि क्या हो रहा है। हमने लॉन्ग टर्म का आपके लिए फार्मा इंडेक्स को बनाया है यहाँ पर। तो अगर इसकी वैल्यू देखेंगे यहाँ पर, सबसे पहले थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं ताकि आपको क्लियर दिखाई दे ये जो लॉन्ग टर्म का व्यू हम बनाना चाह रहे हैं आपके लिए। तो देखिए ये कंटिन्यूअसली सितंबर के मंथ से एक सॉरी 2015 से ये कंटिन्यूअसली फॉलिंग चैनल में फंसा हुआ है। यहाँ से कंटिन्यूअसली फॉल कर रहा है, यहाँ से कंटिन्यूअसली फॉल कर रहा है और उसने जो लो बनाया है वो बनाया है मार्च के टाइम पे 6400 के आसपास। अब यहाँ से ये ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। इसका जो हाई लेवल गया था वो 1200, 12,000 के आसपास इसका हाई जा चुका है ऑलरेडी।
तो इतने शॉर्ट टाइम में इतनी बड़ी ऑलमोस्ट डबल रैली होना पूरे इंडेक्स को, ये सारे स्टॉक के कंबाइन एक वेटेज है, शायद यहाँ पर वैल्यूएशन स्ट्रेच आउट हो चुकी है, तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करना एक नियम के हिसाब से बनता है। अगर इसका आप लाइफ टाइम हाई देखेंगे तो लाइफ टाइम हाई करीब करीब 14,000 के आसपास है, यहाँ पर 13,900, 14,000 के आसपास इसका लाइफ टाइम हाई है पूरे टाइम का अभी तक का। तो हो सकता है एक बार को ये 14,000 को भी जाके छुए, हम कुछ नहीं कह सकते उसके बारे में। पर अगर आपको एक प्रिडिक्ट करना है मार्केट में, जैसे लिक्विडिटी के बेसिस पर ये इंडेक्स चला है ऊपर, अब लिक्विडिटी थोड़ी सक आउट हो रही है सिस्टम से, तो PharmaSector में भी थोड़ा सा गिरावट आने की उम्मीद है। जितने और सेक्टर गिरेंगे उतना शायद ना गिरे, पर यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी लाजमी हो जाती है हमारे हिसाब से। अब हम बात करेंगे जो हैवी वेट है PharmaSector में, Dr. Reddy. Dr. Reddy one of the biggest heavy weight in pharma sector. अगर आप क्लियर इंडिकेशन देखें, जो इसका लो लेवल था मार्च के कोविड के टाइम पे, वो है 2600 के आसपास, और ये यहाँ पर 5500 के आसपास तक हाई जा चुका है, जो आज बंद हुआ है। इसमें यहाँ पर भी आपको ऑलमोस्ट ट्वाइस द रिटर्न हो चुका है। तो यहाँ पर एक हमारी रिकमेंडेशन है कि यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आपकी बन जानी चाहिए Dr. Reddy के चार्ट्स पर। तो ये एक हम सलाह देंगे आपको अपने कि आपको यहाँ पे करना चाहिए। उसके रीजन क्यों बोल रहे हैं अभी समझाते हैं। Please consult your financial adviser. देखिए, हम तीन सेक्टर सेलेक्ट करेंगे, तीन स्टॉक सेलेक्ट करेंगे, Dr. Reddy, Cipla एंड औरो। अभी Dr. Reddy का ही चार्ट देखा है हमने। तो प्राइमरीली एक तो एक्सपेक्टेशन यह है कि कोविड की न्यूज आएगी तो उससे अच्छा रिजल्ट निकलेगा इन सारे फार्मा सेक्टर्स में, प्लस लिक्विडिटी चेज कर रही है, तो लिक्विडिटी को जो अच्छा लगेगा वो वहां पे पैसा लगाएंगे, क्योंकि अभी का फार्मा का न्यूज काफी अच्छी है, तो इस वजह से PharmaSector बहुत तेजी से चल रहा है यहाँ पर। तो ये एक इन्वेस्टमेंट बेट थी जो कि बहुत अच्छी पे आउट हो चुकी है। अब शायद यहाँ पर रियलिस्टिक वैल्यू आएगी स्टॉक मार्केट की कि थोड़ा टाइम के बाद ये वैल्यू फिजल आउट होना शुरू होगी। दोस्तों, हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक्टिवली ट्रेड करते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो पेड सर्विस मेल पर ड्रॉप कर सकते हैं। आज हमें अच्छा फायदा हुआ क्योंकि हमने शॉर्ट की हुई थी निफ्टी को अपने बेस्ड ऑन अपने, अपने प्रोप्राइटरी सिस्टम, और वीकेंड पे जो हमने रिसर्च की थी उसके सारे वीडियो हमने अपने चैनल पर डाले हुए हैं। अब अगर Dr. Reddy, Cipla और औरों की तीनों की बात की जाए तो हो सकता है यहाँ शॉर्ट टर्म में जैसी आज कैंडल बनी है उसके बेसिस पर एक शॉर्ट टर्म का सेलिंग कंटिन्यू रहे यहाँ पर। देखते हैं कैसे बता रहे हैं। तो देखिए, अगर आप Dr. Reddy का चार्ट देखेंगे तो आज की जो कैंडल बनी है बार, वो सबसे बड़ी बार है रेड, रिसेंट सॉरी रिसेंट टाइम की सबसे बड़ी बार है। तो ये एक, एक क्लियर इंडिकेशन है जो यहाँ से हो सकता है आगे आने वाले टाइम के लिए थोड़ा सा नीचे की तरफ को प्रेशर बना के रखे। वहीं पे अगर हम दूसरा स्टॉक देखें जो सेकंड हैवी वेट है वो है Cipla. Cipla ने भी अगर आप लो देखेंगे तो करीब करीब 400 के आसपास का लो बनाया था और ये भी 800 के आसपास चला गया, तो डबल प्रॉफिट हो गया इसका यहाँ से 4-5 महीनों के अंदर। तो ये एक अच्छा साइन है यहाँ पर कि इसने रिकवरी करी तो है, बहुत अच्छी रिकवरी की है 5 महीने में और डबल रिकवरी हो गई है। पर यहाँ पर इसमें थोड़ा सा चैलेंज ये है कि इसका जो प्रीवियस हाई था वो 815 के आसपास था और अब आकर ये शायद हो सकता है थोड़ा नीचे भी गिरने की कोशिश करेगा अपना प्रीवियस लो को आने, जो एक महीने का लो है उसको नीचे करने की। तीसरा सेक्टर जो है ऑरो फार्मा। ऑरो फार्मा ने तो क्लियर कट यहाँ से सेल सिग्नल दिखा दिया है। देखिए इसका जो हाई बना था 925 के आसपास, इसने ये ऑलरेडी 760 के आसपास। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा हिदायत दी जाएगी कि प्रॉफिट बुकिंग कर ली जाए तो एक अच्छा व्यू बनेगा PharmaSector में। अगर आप निफ्टी की बात करें तो निफ्टी का आज हमारा बहुत अच्छा दिन था। हमने यहाँ पर शॉर्ट किया था मार्केट को 12 बजे के आसपास, अपने खुद भी और अपने क्लाइंट्स को भी, और यहाँ से बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला है, नीचे यहाँ तक जाके गया है। तो ये अच्छा व्यू है हमारे पास में जिसके थ्रू हमें प्रॉफिट मिल सका है। अब अगर और कुछ इन्फॉर्मेशन देखें इसकी तो हम टेलीग्राम चैनल पर भी, हमने आज अपने टेलीग्राम चैनल पर AXIS Bank और टाटा मोटर्स की शॉर्टिंग की एडवाइस दी थी, आप चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, आपको भी प्रॉफिट हो सकता है। और कोविड का इकोनॉमी से रिलेशनशिप है, कोविड प्रॉब्लम चल रही है तो लोगों की जॉब जा रही है, रियल इकोनॉमी थोड़ी डिफरेंट है compare to stock market economy, तो कुछ टाइम के लिए इसमें करेक्शन आना बनता था, जो आज निफ्टी में काफी अच्छा करेक्शन आया है। तो ये भी एक रीजन है जिसकी वजह से आपको थोड़ा सा अपने आप को प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए यहाँ पर, जब आपको इतना अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है तो। अब अगर इसके टारगेट की बात करें तो एक एक स्टॉक के टारगेट की बात करते हैं ताकि आपको पता लग सके कि क्या आपकी एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। तो देखिए चार्ट से हम लोग सिर्फ रीड करेंगे और कुछ नहीं। सबसे पहला अगर Dr. Reddy की बात की जाए, Dr. Reddy का जो पहला टारगेट रहेगा 4260 के आसपास रहेगा। अगर इसने इसको ब्रेक किया तो जो नेक्स्ट लेवल बनेगा वो बनेगा 3680 का, सॉरी अबाउट that. तो ये दो लेवल आपको ध्यान रखने हैं, अपने चार्ट पर इनको मार्क करके रखिएगा। अपनी प्रॉफिट बुकिंग आप इनसे पहले ही कर लें तो हमारे हिसाब से बहुत अच्छा है। अभी ये ऑलमोस्ट पीक पर है, तो आप कल को अगर आपको मौका मिलता है तो आप इसको 22 तारीख को सितंबर में अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं Dr. Reddy में। वहीं पे अगर हम Cipla की बात करें तो Cipla का टारगेट, जो पहला टारगेट हमें लग रहा है अभी Cipla का, जो यहाँ से इसने बाउंस बैक किया था, वो रहेगा 620 के आसपास का। तो यहाँ पर आपको उससे पहले ही आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए मंडे ट्यूसडे को, ताकि आपको रिलेटिवली एडवांटेज मिल सके। फिर आपको दोबारा खरीदना है, यहाँ पे दोबारा खरीद सकते हैं अगर यहाँ पर आता है तो किसी वजह से, पर प्रॉफिट बुक करना रेगुलर टाइम इंटरवल पर एक अच्छी हैबिट है जो आपको करनी चाहिए।
अब अगर तीसरा स्टॉक जो हमने औरो फार्मा की बात की है उसका लेवल का बताएंगे तो वो ऑलरेडी अपना पिछला लो के आसपास पहुंच चुका है 770 के आसपास। तो यहां से अब ये गिरेगा तो इसका जो नेक्स्ट लेवल है वो करीब करीब सबसे पहला जो टारगेट रहेगा वो 660 का रहेगा। तो यहां से करीब करीब 110 पॉइंट इसमें भी गिरावट आने की उम्मीद है। तो इसमें भी आप चाहें तो अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास कैश रहेगा तो आप ज्यादा क्वांटिटी खरीद सकते हैं दोबारा लोअर लेवल पर, या फिर आप अपने पोर्टफोलियो को रीएडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंगली। अब हमने इन सब का टारगेट का तो बात कर लिया दोस्तों। अब चलिए अब को दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक बार प्लीज लाइक बटन दबाना। अगर आपको अच्छा नहीं लगा है कोई इन्फॉर्मेशन इसमें, हो सकता है आपको अच्छा ना लगे, कोई बात नहीं, आप हमें कमेंट में अपना फीडबैक जरूर बताइएगा क्यों अच्छा नहीं लगा। आप डिसलाइक भले ही कीजिए, पर आपसे रिक्वेस्ट है कि आप फीडबैक दीजिए ताकि हम अपने चैनल को आपके लिए फर्दर इंप्रूव कर सकें। दोस्तों मैं आशा करता हूं आप यहां पर सीख रहे हैं और आपको पैसा कमाने का मौका भी मिल रहा है। मैं आप सबका बहुत आभारी हूं जो प्रेम और स्नेह आपने हमें दिखाया है। अगर आपका कोई पर्टिकुलर वीडियो बनवाना है या कोई पर्टिकुलर टॉपिक है जिसके बारे में आपको क्लैरिफिकेशन चाहिए तो please feel free to comment में डालना मत भूलिए। हम उसको अकॉर्डिंगली कमेंट को अपडेट करके हमने एक सीरीज शुरू किया आस्क योर क्वेश्चन। ऑलरेडी 5 वीडियोस के बन चुके हैं। हम हर दिन एक वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं ताकि आपको एटलीस्ट जो क्वेरीज हैं उनका आंसर मिल सके। मैं आशा करता हूं दोस्तों आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।